येस वी अलाइब नौ। तो चुट्टी करने का कोई पॉइंट नहीं बन रहा था तो मैंने किसी तरह से इसी क्लास के लिए हमत जुटाई है थोड़ी अधर्वाइस बाकी सेशन्स आज एप में भी आफ थे करियर विल पर स्टार्ट करते हैं थोड़ी प्रैक्टिस हो जाएगी और उसमें एक कॉंटेंट्स की लिस्ट लगवाई है और प्रिंट भी अब हो जाएगी वो तो आप टेलिग्राम से जाकर के लिंक शौर देदेगा एक बार टेलिग्राम पर जाकर के वो डाउनलूड कर लिजए फिर से आपको प्रिंट करने में दिक्कत नहीं आएगी दूसरा उसमें सारे जो कॉंटेंट्स हैं जो भी चैप्टर्स हैं वो सब आपको शुरात में मिल जाएंगे तो आप उसे साब से पेज के साब से जा सकते हैं और जो आंसर एक गलत था वो भी ठीक कर दिया है तो वो आप एक बार देखिए बाकी सब्जेक्ट्स पर भी काम चल रहा है में इतवित खराब नहीं होती तो जल्दी चीजें और बहतर उपाती हैं बट चल रही हैं चीजें तो ये टेलिग्राम पर मिलेगा बहुत ही बढ़िया लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहेंगे जैसे जैसे आते जाएंगे ये कह रहे हैं 54% लोग ठीक है हाँ हिंदी के नोच भी मेरे पास हैं मैंने प्रेंट निकाले हैं बस एक बार प्रूफ रीड करना है हिंदी और इंग्लिश EVS पर भी उत्राइब बराबर काम चल रहा है अगले दो-तीन दिन में आपको मिल जाएंगे दोंट वरी देखिए निमलिखित में से किस कारे के लिए शब्द कोश से सहता नहीं मिलेगी शब्द कोश यानि डिक्शनरी दिक्शनरी से सहता नहीं मिलेगी लिखा है पहला option है उचारण में सुधार यानि आपको अपने pronunciation में अगर सुधार करना है शब्द संपदा में सुधार करना है यानि आपका जो vocab है वो बढ़ जाए वर्तनी यानि spelling सही क्या है तो उसके लिए भी आप उस word को pronounce करेंगे तो उचारण में सहता कही न कहीं मिलती है नहीं तो अब लिखा भी होता था जो परानी जमानी की dictionary ही सोती थी कि इसको ऐसे उचारण इसका ऐसे होगा ठीक ना तो dictionary उचारण में सहता देती है ये बात सही है शब्द संपदा यानि vocab में भी help करेगी आपके शब्द भंडार को बढ़ाएगी वर्तनी में सुधार यानि spelling में भी improvement होता है लेकिन एक चीज है लिखावट में सुधार आपकी writing या आपकी लिखावट कैसे सुन्दर बनाएगी dictionary उसका काम ये थोड़ी है वो तो वो आले books होती थे ना जिनको आप सुलेख करते थे तो लिखावट में सुधार सुलेख से होगा किसी और तरीके से करेंगे आप लेकिन dictionary आपकी लिखावट में सुधार नहीं कर सकती यानि आपकी राइटिंग सुन्दर कैसे बनाएगी dictionary है ना तो इसका आंसर जो है वो D है जितने भी बिलकुल बहुत ही बढ़िया कोई दिक्कत परिशानी सब अलग-अलग आंसर दे रहे हैं इसका एक मिनिट रुक जाएगा पोल ठीक से जा रहे है भाई एक मिनिट रुक आप दीजे आंसर एक मिनिट रुक ना ठीक आगे बढ़ेंगे question number है 2 समग्र भौतिक प्रिक्रिया विधी में डैश अवबोधन विशे का आधार है समग्र भौतिक प्रिक्रिया ये इसको TPR कहते हैं इंग्लिश पेड़गोजी में भी topics ही है इसले बस आपका सेम ही है दोनों में TPR बोले तो total physical response समग्र भौतिक प्रिक्रिया यानि physical response को भौतिक कह रहे हैं इसमें क्या है teacher ने कहा कि इतनी बड़ा एक कुछ था या फिर मचली जलकी रानिया यानि teacher ने कहा जो मैं activity करूँ उसी के पीछे आपको total physical response करना है जो आपको कहा जा रहा है exact वही चीजें आपको उस निर्देशन के हिसाब से follow करनी है बात तो सही लग रही है तो TPR में क्या है विशय अवबोधन में dash अवबोधन विशय का आधार है यानि जो समझ पा रहे हैं वो किस basis पे समझ पा रहे है सुन करके समझ पाएंगे या पढ़ करके समझ पाएंगे या बोल करके या लिख करके तो श्रवन करके teacher जो बोलती है उसके पीछे आपको वो activities repeat करनी है पूरी body से या जो भी activity कही जा रही है तो ये सुन करके ही तो आप अवबोधन या पता लगा पा रहे हैं कि क्या कहा है teacher ने तो ये listening के द्वारा यानि श्रवन के द्वारा तो a option is the right answer over here आगे बढ़ेंगे question number 3 देखिएगा question number 3 देखिएगा फिर जा करके हम बढ़ेंगे आगे question number 3 कहता है जब विद्यारतिया आनंद के लिए पढ़ते हैं इसका तातपर रहे वे dash में सनलगन है यानि बच्चे किसके लिए आनंद के लिए pleasure के लिए पढ़ रहे हैं ठीक है उनको interest है इसलिए पढ़ रहे हैं तो वो किस चीज में सनलगन होंगे सरसरी दृष्टी से पठन करेंगे बारीकी से पठन करेंगे गहनता के साथ पठन करेंगे विस्तार से पढ़ेंगे बताईएगा एक बार कोशिच कीज़े इसका जवाब देने की सही तरीके से सब अपने अपने तरीके से इसका आंसर दे रहें गहनता के लिए फिर आपकी क्लास्रूम में पढ़ाई कराई जाती है जो C की तरफ दौर लगा रहे हैं कई लोग गलत आंसर हो गया देखिएगा बहुत ही बढ़िया मिक्स आंसर सारे हैं इसमें समझते हैं अगर हम बात करें C कहा रहे हैं कितने परसेंट लोग? 44% लोग और भी देखें बाकी लोग कितने परसेंट क्या दे रहे हैं अंसर 17% D दे रहे हैं देखिएगा जब विद्यार्थिया आनंद के लिए पढ़ते हैं तो इसका तातपर रहे वे डैश में सनलगने हैं सरसरी दरश्टी से पठन ये तो जब आपको बहुती तेजी से कुछ कोई वर्ड ढूंड रहे हैं तब ऐसा करते हैं आप जब स्कैनिंग का प्रयोग करते हैं आनंद के लिए पढ़ रहे, तो आप विस्तार पे फोकस करते हैं question number 4 कहता है यानि आप mix कर देते हैं जो संकेत हैं उनको आपस में जब अपनी सुविदा के अनुसार समझने के लिए भाशा को किन लोगों में देखे जाएंगे एकल भाशी लोगों में तो यहां मिश्रण की संभाव नहीं है क्योंकि एक ही भाशा है दुई भाशी में पठन वैकले ग्रिसित बच्चों में या गढण वैकले ग्रिसित बच्चों में तो गढणा की तो यहां बात ही नहीं होगी एक ही बात हमारे पास बचती है कि वो बच्चे जुनको दो भाश ना करके तो B option is the right answer आगे बढ़ेंगे question number 5 पर question number 5 देखेगा यह क्या कहता है भाशा की आधार भूत संरचनात्मक एकाई है यानि basic जो unit है language की बताइएगा एक बार basic unit of language एक तरह से यह पूछा है हमसे आधार भूत एकाई science pedagogy तो हम नहीं करें है देखो batch में होगी हो फिर पैर को क्या हुआ यार रचना कल उतरते हुए यहीं से मोच आगे एक बहुत इगंदे तरीके से पैर ऐसे मोड़ गया फिर बस मज़े आगए उसके बाद तो सब कर लिया गरम पट्टी बांद ली ये कर लिया वो कर लिया फिजियो को दिखा लिया इसके बाद आप समझ में आया कि हाँ आइस पैक का इस्तमाल भरपूर हो रहा है और दवाई भी तो अब आराम है मतलब मैं खड़े हो पा रही हूं दरवाइस आज दो पहर तक भी इस्थि अच्छी नहीं थी अब हो जाएंगे नोट्स प्रिंट जो नए वाले नोट्स आपके साथ शेयर किया ने टेलिग्राम में वो आप एक बार अप्रिंट करिएगा और बाकी सब्जेक्ट्स के भी में कर दूंगी है जल्दी है ठीक है प्रणाम इन्विजिबल चलिए एक एह रहे हैं 46% लोग यानि भाशा की आधार भूत संरशनात्मक एकाई स्वनिम है इसको हम क्या कह देते हैं फोनीम कह देत ठीक question number 6 देखिएगा question number 6 देखिएगा ये कहता है बहु विकल्पी प्रशन clause परिक्षन निमलिखित का मिलान करो आदी प्रशनों के उन प्रकारों के उधारन है जिने हम बहुदा dash परिक्षनों में देखते हैं यानि बहु विकल्पी प्रशन जैसा ये है mcq की बात हो रह ने हैं तो वो भी clause परिक्षन हो गया निमलिखित का मिलान करो side A है side B है मिलान करो कौन सा सही है कौन सा गलत है तो ये mcq based या वस्तोनिष्ट objective टाइप प्रशन पत्रों में परिक्षनों में ही इनका प्रयोग जादा किया जाता है आप अपने भी exam में देख लीजे तो यह पर मिलान की भी बात आती है कई बार कई बार फिलिंदा ब्लेंक के अच्छा इसकी जगाप पे जैसे कल हम NEP के question कर रहे थे तो कहां से कहां shift होता है तो वो clause की तरह काम करेगा ठीक पत्र लेखन मौलिक निबंद नहीं वस्तोनिष्ट प्रशनों में क्योंकि ये closed ended questions होते है question number seven देखेगा एक बार और जवाब दीजेगा क्या कहता है question number seven यदि आप शब्दों के सिर्फ समानार्थी और विपरीतार्थी जानना चाहते हैं तो आपको किसकी आवशकता होगी समानार्थी बोले तो synonym यानि जो समान अर्थ रखते हों और विपरीतार्थी बोले तो opposite words बताईएगा एक बार और जवाब दीजेगा फटा फट से बताईएगा मेरी friend कासिन शिफा को best of luck बोल दीजे please कासिन शिफा best of luck भी मेरी तरफ से एक दम best of luck और थोड़ी बहुत समस्या है अगर आएं भी जीवन में फिर भी मस तरीके से काम करें खुश रही है आना all the best जो consistently आप मेहनत करते हैं वो consistency basically आपको help करती है long run में चलिए देखेगा इपार a option कहा रहे है 47% लोग यानि यदि आप शब्दों के सिर्फ समानार्थी और विपरितार्थी जानना चाहते हैं तो शब्द कोश में सिर्फ समानार्थी या विपरितार्थी होते हैं क्या और भी चीज़ें होती होंगी या ना संकलन शब्द समूह का सूची कोश या जो शब्द कोश से भी क्योंकि dictionary में भी कई बार noun form है और भी extra चीज़ें होती हैं जो given होती है लेकिन यहां पर बात सिर्फ समानार्थी और विपरितार्थी ही हो रही थी तो C option जादा सही है आगे बढ़ेंगे question number 8 पर देखेगा इसको समझेगा क्या कहता है question number 8 वर्ग पूछी जा रही है उनसे एक तरह से तो पठन शब्द संपदा लेखन या वाचन देखिएगा एक बार और बताईएगा फटाफट से बताईएगा पहेलियों की बात हो रही है तो खेल विद्यार्थियों की किस चीज़ को सुधार नहीं में मदद करेंगे basically उनके पास जादा शब्द होंगा शब्द भंडार उनका बहतर हो जाएगा शब्द संपदा उनकी बहतर हो जाएगी क्योंकि पहेलियां जरूरी नहीं पढ़के लिखके या बोल करके ही उनको यूज करने हैं वो सुन रहे हैं और उनका शब्द बहतर हो रहा है अगर पढ़ भी रहे हैं तब भी शब्द भंडार बहतर होगा question number 9 देखेगा फटा-फट से ये क्या कहता है question number 9 है सूश्री सुधीना कक्षा एक में भाषा पढ़ाती है वह अपने विद्यार्थियों को कविता और शिशुगीत पढ़ाना पसंद करती हैं जिन्हें विद्यार्थी पहले सुनते हैं फिर दोहराते हैं तो जो टीचर है सुधीना जी वो कक्षा एक में भाषा यानि लेंग्वेज को पढ़ाती हैं और कविता और शिशुगीत जो छोटे बच्चों के लिए होते हैं पोयम्स और बालगीत टाइप उनको पढ़ाना पसंद करती हैं जिन्हें विद्यार्थी पहले सुनते हैं फिर दोहराते हैं तो सुष्री सुधीना अपने विद्यार्थियों को डैश के डैश को पुष्ट कर रहे हैं किसको श्रवन एवं वाचन को वाचन एवं पठन को श्रवन एवं पठन को या फिर पठन एवं लेखन को बदाएगा एक बार 76 परसेंट लोग कह रहे हैं यह उप्षिन है इसमें आप लोग सही दे रहे हैं जादा तरलोग जवाब बहुत ही बढ़िया मैं आपका आवाज भारी है ख्याल रुखिये देखेगा अगर हम बात करें 74 परसेंट लोग कह रहे हैं श्रवन एवं वाचन जो की सही है तो जब आप किसकी बात हो रही है कविता और शिशुगीत सुन रहे हैं पढ़ाना पसंद करती हैं जिने पहले वो सुनते हैं श्रवन कौशल बहतर होगा फिर दोहर आते हैं दोहर आते हैं मतलब वाचन यानि बोलना कौशल बहतर होगा वाचन मतलब speaking skills तो यह option ही यहाँ पर no doubt सही है क्योंकि पहले वो सुन रहे हैं तो यहाँ पर वाचन बाद में नहीं आ सकता पहले श्रब और कोशल बहतर होगा क्योंकि पहले सुन रहे हैं और फिर बोल रहे हैं या दोहरा रहे हैं question number 10 देखेगा एक बार यह कहता है जब कोई विद्यार्थी भाशा का प्रयोग अपनी भावनाओं समवेगों और विचारों को अभिव्यक्त करने के लिए करता है या करती है वह भाशा के डैश प्रकारे का प्रयोग कर रही है यानि जब आप एक विद्यार्थी है मान लीज और आप language को यूज कर रहे हैं अपने emotions को अपने भावना अपनी feelings को और अपने thoughts को express करने के लिए तो यह किस तरह का function है language का यह पूछा है बहुत बढ़ी अकांग्शार कल तक हो जाएगी ठीक है तब यह इतनी बड़ी कोई problem नहीं है चल जाएगा काम कोई क्या रहा है इतनी सी मौच में हिम्मठ तुट गई आपकी माही कह रही है यारी इतनी सी रही है मैं को lifetime में शायद पहली बार ही मतलब आज तक कभी ऐसा हुआ नहीं कि मौच आ गई हो या कुछ तो यह मेरे लिए पहली बार ही था और सच में ही खतरनाक था देखेगा अगर हम बात करें question number 10 की जब कोई विद्यार्थी भाषा का प्रयोग अपनी भावनाओं समवेगा और विचारों को अभिव्यक्त करने के लिए करता है फटा फट से बताईए तो डैश प्रकार्य का प्रयोग कर रही है c option 39% है इतनी दूर से आपको बहुत पता लग रहा है इतनी सी है या कितनी सी है देखो एक बार c option 39% लोग वियंजक और अर्थपूर्ण परकार रहे का बिलकुल कि आप भाषा का प्रयोग किसलिए कर रहे हैं अपनी बात को अभिव्यक्त करने के लिए तो meaningfully आप language को यू जगबीर की बात हो रहे है टीचर है श्री जगबीर अपनी कक्षा 2 में शुरुत लेख के प्रयोग से अपने विद्यार्थियों की डैश शमता में सुधार कर रहे हैं जगबीर क्या है टीचर है कक्षा 2 में है ठीक शुरुत लेख यानि जिसको हम इमला कहते हैं डिक्टे परवाती हो, वो सब्जेक्ट हो जाता है, लेकिन मॉक टेस्ट करो तो बहुत गलत होते हैं, अप राजिता, तो उसी पर तो काम करना है, आप AC क्यों चलाते हो, पेमार तो हो गई, अवाइड AC, पारूल यह सिर्फ यहाँ, क्लास के लिए चलता है, अब सारे सारे ग्यान चन् देखो एक बार, अगर हम बात करें, question number 11 की तो B कह रहे हैं, 74% लोग, तो श्री जग्बीर अपनी कक्षा 2 में शुरूत लेख यानि डिक्टेशन, जिसमें बच्चे सुन करके लिख रहे हैं, इमला कहते थे जिसको, अपने विद्यार्थियों की डैस शमता में सुधार कर किसमें लेखन और श्रवण में या श्रवण एमलेखन में, पहले विद्यार्थि सुनेंगे, जब शुरूत लेख का मतलब है सुन करके लिखना, तो पहले बोला के एक चिडिया थी, तो बच्चे ने पहले सुना और फिर लेखा, तो श्रवण और लेखन दोनों बहतर हो Q12 क्या कहता है, पठन को प्रभावित करने वाली अधिगम विकलांगता है, यानि आपकी रीडिंग को प्रभावित करने वाली अधिगम विकलांगता है, दिव्यांगता क्या है, ये पूछा है, हमसे फटा-फट से बता दीजाए, इंगलिश भी कराएंगे, don't worry, अगया हो कहीं, देखो एक बार, कोई बात नहीं हिंदी वीक है, तो ठीक भी तो हो सकती है, ऐसी क्या बात है, बी ऑप्शन 82% लोग कह रहे हैं, चली समझते हैं, पठन को प्रभावित करने वाली अधिगम विकलांगता, पठन वैकल्या है, या वैफल्या भी कह देता है, जिसको डिसलेक्सिया कहता है, ये एक नंबर में क्वेस्चन, CDP में भी मिलेगा, ये आपको हिंदी में भी मिलेगा, इंग्लिश में मिलेगा, तो डिसलेक्सिया के आसपास दीचार नंबर का काम आपका हो जाएगा, तो ये लेखन वैफल्या नहीं, लेखन वैफल्या डिसग्रैफिया होता है, या जब लेखने में दिक्कत हो, या परवीन की कक्षा में बहुदा विद्यार्थियों से अपक्षा की जाती है कि वे उनके पीछे-पीछे दोह रहे हैं। उसी को दोहराना हैं। इसका मतलब क्या होगा अपनी कक्षा में पुन्रा वृति ड्रिल का। लेंग्वेज में कई बार ड्रिल का प्रयोग करने की ज़र्थ पढ़ती है। तो उस सेम चीज रिपीट कर रहे हैं बच्चे ताकि उच्चारण बहतर हो सके। आगे बढ़ेंग सीखना शुरू करने वाले पाठकों के लिए अब लाबधायक नहीं है। केवल पठन के उच्च स्तर तक पहुँच गए पाठकों के लिए लाबधायक नहीं है। बताइए बार फट आफट से बताइएगा तब जागर कि हम आपको कोई और बात कर पाएंगे। देखा हम सब कितने केर करते हैं आपकी हाँ प्रिया राजवत ये बात बिल्कुल मैं मानती हूँ और इसलिए मैं खड़े हो पा रही हूँ अदर्वाइस तो फिर दूसरा कोई रीजन ही नहीं है। क्योंकि इस टाइम पे आप अप मैटर यह नहीं करता हमने 15 क्वेशन किय मैटर यह है कि आपकी वह continuity दिमाग में बनी रहना बहुत जरूरी है वह होसला बने रहना बहुत जरूरी है अस टाइम पे अदर्वाइस नोट से मिलेंगे बड़े सेशन भी होंगे और like share तो आप करेंगे ही जो कि आप भूल जा रहे है 27,200 कुछ लोग है हम लोग और 9,000 लाइक किया है कहां है यह बाकी के तीन गुणा लोग में से सिर्फ 1.30 कर पा रहे हैं हां बताओ एक बार फटा फट से धन्यवाद यार ठीक है यह कह रहे हैं 88% लोग चलिए समझते हैं सास्वर पठन जिसको हम क्या कहते हैं सास्वर मतलब loud reading जब आप proper सुर ले ताल के साथ पढ़ रहे हैं तो पढ़ना सीखना शुरू करने वाले पाठकों के लिए लाबदायक होता है या पढ़ना सीखना शुरू करने वाले पाठक रहा हो उसके लिए उच्छ तर तक पहुंशने के लिए तो सास्वर की जुरत नहीं फर तो आप गहनता से पढ़ने के लिए आप मन में मौन पठन करते हैं सास्वर तो उचारन वगेरा और इंट्रस्ट क्रिएट करने के लिए लाया जाता है तो जो पढ़ना सीख रहे हैं उनके लिए ज्यादा important है सास्वर पठन ठीक सास्वर मतलब loud reading और मौन पठन गहनता से पढ़ने के लिए यानि silent reading तो आपको ज्यादा detail में जाना होता है तो आप silent reading करते हैं जैसे आप अभी बड़े हो चुके हैं और छोटे बच्चों के साथ deal करने में आपको loud reading का प्रयो teaching remedial teaching जैसे हाथ भी उपर करना है क्या चलिए आगे बढ़ते हैं देखे गार हम सभी unique है यार मस्त रहो खुश रहो देखो बी option 61% लोग कह रहे हैं तो उप्चारात्मक सिक्षन किस सिस्तिती में दिया जाना चाहिए विद्यार्थी अधिकम का आनंद ले रहे हैं तब विद्या आर आएगा यानि पहले डाइग्नॉस करेंगे निदान यानि गैप का पता लगाएंगे और फिर रेमेडी देंगे तो प्रॉब्लम क्या है कि वो समझ नहीं पा रहे हैं तो गैप पता लग गया हमें अब हमें रेमेडी बेनी है तो जो निदान आत्मक या उप्चारात्म सिक्षण है वो कब दिया जाएगा जब बच्चों को समझने में दिक्कत हो रही है जब वो समझ नहीं पा रहे हैं तो यह B option है जो important topics की list बताई थी उसमें मैंने आपके साथ ये शेयर किया था out of 15 कितने ठीक हुए session पसंद आया हो like share कीजगा और subscribe नहीं किया हो तो वो कर लीजगा छोटा सा session था आज यह PDF टेलेग्राम पर मिल जाएगी notes का मैंने एक और नया PDF updated PDF CDP वाले ही उसमें थोड़ा सा कुछ और add किया है वो भी आपके साथ शेयर कर दिया है उसमें printing की भी दि काम आपका almost done है उसमें थोड़ी सी proof reading बाकी है तो हो जाएगा don't worry ठीक है कल मिलेंगे new PDF में क्या है new PDF में कोई खास अंतर नहीं है बस एक तो जो growth and development है व्रिधियम विकास उसकी एक table add करवा दी है ताकि फटाफट से एक नजर में देख जाएं आप दूसरा जो last में NEP का ज नहीं भी पड़ पा रहे हैं तो उसमें आप शुराप में देख लें कि माली जय यह वाला topic है तो किस page पर होगा मैं आपको दिखा भी देती कल दिखा दूंगी कि उसमें क्या 3-4 changes है ज्यादा कोई ऐसे changes नहीं है जो आपने अगर पुराने print निकाल लिया तो आप उसी से पोई ऐसी दिखत नहीं है ठीक है ना हाँ CC उसमें added नहीं है तो English medium के लिए भी वाले notes मैं अब जल्दी ही आप तक कोशिश करूंगी पहुंचा दूं तो उसमें add करा देंगे don't worry ठीक है ना कुछ चीजें ऐसी हैं जो मैं marathons में cover करा दूंगी 2-4 चीजें रही जाती है कि कि ऐसे दिल पे नहीं लेते हैं कोई बात नहीं नॉर्मल बात हैं कभी कबार लाइफ में हो जाती हैं बस हामेने खुराफाती हैं तो कि इतनी cycle चलाई है sports में थी गाओं में थी खेल कूद सब कुछ किया है बट ऐसे कभी मोच नहीं आई तो यह first time है मेरा experience कर रही हूं नहीं हो भाई thank you so much take care bye bye ध्यान रखे अपना